हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Prakritik Gaon में। मैं प्रवीण, आप सभी को नमस्कार, प्रणाम और जो है ढेर सारा प्यार। किसान भाइयों, आपको मैं बता दूं कि एक ऐसी मछली है जो एक साल में 2 से 2.5 किलो तक की हो जाती है और जिसका रेट भी आप सुनकर चौंक जाएंगे, 500 से 600 रुपया पर किलो के हिसाब से। हाँ किसान भाइयों, आप इस मछली के बारे में जानते भी होंगे, अगर नहीं जानते हैं तो आपको मैं बता दूं, इस मछली का नाम है चीतल मछली। आज मैं आज की वीडियो में चीतल मछली के बारे में लेकर के आया हूं, क्योंकि बहुत से लोगों का जो है हमारे व्हाट्सएप पर पिंग करके उन्होंने कहा कि सर चीतल मछली के बारे में बताइए। तो पॉइंट टू पॉइंट और कम समय में आपको चीतल मछली की ज़्यादा जानकारी देने की कोशिश करता हूं किसान भाइयों। सबसे पहली चीज़ चीतल मछली के बारे में बता दूं कि किस तरह की है। ये बॉटम फीडर, मतलब सबसे तालाब में निचली तली वाली मछली है और मीठे जल की मछली है और Nature वाइज मांसाहारी है, जिसको अंग्रेजी में हम लोग कार्निवोरस कहते हैं। तो ये मांसाहारी Nature की मछली होती है। तो ये तो बिहेवियर हो गया। आपको बता दूं कि जिस तालाब में आप चीतल मछली का पालन करने जाइए, उसके 2 महीने पहले उसी तालाब में आपको तिलापिया मछली को उसमें डाल देना है, 3 से 4,500 पर एकड़ के हिसाब से। आप कहेंगे सर ऐसा क्यों बोल रहे हैं? किसान भाइयों, मैं आपको बता दूं कि ये मांसाहारी Nature की मछली होती है, तो ये मछली को ही खा जाती है। तो हम लोग क्या करते हैं कि हम उनके लिए मछली तैयार करते हैं इनके भोजन के लिए, ताकि हमारे दाने का खर्च कम लग सके। अब आपके मन में ये दिमाग होगा किसान भाइयों कि हम तिलापिया मछली का ही क्यों डालें, किसी और मछली को क्यों नहीं डालें। अब किसी और मछली को भी डाल सकते हैं छोटे बच्चों को, लेकिन ये जो तिलापिया मछली होती है ये बहुत ज़्यादा ब्रीडिंग करती है, बहुत ज़्यादा प्रजनन करती है, तो जिससे क्या होता है कि ये बहुत ज़्यादा बच्चे देती है। तो इसीलिए हम लोग जब तालाब में डालते हैं तो जैसे तिलापिया में एक कमी क्या होती है कि लोग मोनोसेक्स तिलापिया का पालन करते हैं, मतलब सिंगल सेक्स तिलापिया का। क्यों? क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बच्चे देती है, 50 से 100 ग्राम की ही होगी तभी जो है ये बच्चे देने लगती है। तो इसीलिए हम लोग जब इसमें डालेंगे तो हम लोग 90% मेल तिलापिया डालेंगे और 10% फीमेल तिलापिया भी डालेंगे। आपको ये चीज़ पॉइंट आउट कर लेना चाहिए किसान भाइयों कि 2 महीने पहले हम 3 से 4,500 तिलापिया मछली डालेंगे, जिसमें 90% मेल तिलापिया, 10% फीमेल तिलापिया, ताकि ये जो है बच्चे दे सकें खूब और उनका जो है हमारे चीतल मछली का वो भोजन बन सके। तो 2 महीने पहले हमको ये मछली डाल देना है। और वैसे ये ज-, जो आपके तालाब में जितने जलीय जंतु हैं छोटे-छोटे, सबको खा जाती हैं। जैसे घोंघा हुआ, उनको भी खा जाएंगी, क्योंकि ये मांसाहारी Nature की मछली होती है। इसीलिए हम छोटे-छोटे मछली के बच्चों को, जितने बच्चे रहेंगे ये सब खा जाएंगे। इसीलिए इनके साथ किसी अन्य मछली का पालन नहीं करते हैं। जैसे आईएमसी में क्या होता है कि हम तीनों लेयर की मछली का पालन करते हैं, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, इसमें सिर्फ और सिर्फ इसी मछली का पालन कर सकते हैं। अच्छा, दूसरी चीज़ ये तो हो गई कि मतलब भोजन की बात अब आपको बता दूं, जब इसका बच्चा खरीदने जाएंगे किसान भाइयों तो इनके जो उंगली के आकार के 2 से 3 इंच के, जिसको हम फिंगरलिंग कहते हैं, 2 से 3 इंच के बच्चे आपको 10 से 15 रुपया पर पीस मिलता है। इनका थोड़ा बच्चा महंगा मिलता है क्योंकि इनका जो रेट भी है वो भी अच्छा मिलता है, 500 से 600 रुपया किलो के हिसाब से मिलती है ये। ये तो हो गई इसकी बात। अब आप कहेंगे कि इसको स्टॉकिंग डेंसिटी मतलब कितना हम तालाब में डालें एक एकड़ के तालाब में। आपको बता दूं कि साढ़े तीन हज़ार से लेकर के साढ़े चार हज़ार तक आप इसका ईजली एक एकड़ में डालकर पालन कर सकते हैं। किसान भाइयों, इनके लिए बहुत ज़्यादा पानी की भी ज़रूरत नहीं होती। अगर 4 से साढ़े चार फीट तक अगर पानी है उसमें भी हम चीतल मछली का पालन कर सकते हैं। तो ये रही चीतल। और आप जब भी मछ-, इस मछली का पालन करने जाए, आप अपने लोकल एरिया में सबसे पहले डिमांड देख लीजिए। किसी भी मछली का पालन करने से पहले आपकी लोकल एरिया में इसकी बाज़ार है कि नहीं, इसकी मार्केटिंग है कि नहीं है। अगर होगी तभी आप किसी भी मछली का पालन करिए। ऐसा नहीं कि उनका देख लिए कि भैया वो चीतल मछली करके 600 रुपया पर किलो के हिसाब से कमाते हैं तो हम भी करें, नहीं। हमारे उनकी एरिया में हो सकता है डिमांड ज़्यादा हो उस मछली का, हो सकता है उनका लोगों से कांटेक्ट हो, जैसे होटल से, रेस्टोरेंट से, वहाँ पर दे देते हो मछली। तो आपको अपनी एरिया के हिसाब से ही मछली का पालन करना। कोई भी कंफ्यूजन है आप हमारे कमेंट बॉक्स में, हमारे व्हाट्सएप नंबर पर आप हमसे पूछ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। अगर आप नए हो तो हमसे जुड़ना मत भूलिए, ताकि हम फार्मिंग से रिलेटेड जितनी टिप्स है, मेरी कोशिश रहती है किसान भाइयों आपको सरल भाषा में समझाया जाए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।